हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा आप सब जानते हैं कि भारत ही नहीं संपूर्ण विश्व इस वैश्विक महामारी के चपेट में आया हुआ है, बहुत बुरी तरह से प्रभावित है। विश्व के कोने-कोने में, एक प्रत्येक देश में हजारों लाखों करोड़ों लोग इससे संक्रमित हो रहे हैं, इससे प्रभावित हो रहे हैं और असुविधा के कारण उनमें से बहुत सारे लोग काल के गाल में भी समा रहे हैं। ऐसे इस मुश्किल दौर में सरकार को कोसने के बजाय आपको कुछ, कुछ चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। ये वीडियो आप सबके लिए है, मेरे सब भारतवासियों के लिए है या बाहर जो भी कोई देख रहे हैं उनके लिए है। इस समय आपको क्या करना चाहिए, इस समय आपको क्या नहीं करना चाहिए, आपको इससे बचने के लिए क्या घरेलू उपचार करने चाहिए, और यदि आपको ये चीज़ हो जाती है, आपको कोरोना, अ, हो जाता है, आप कोविड पॉजिटिव आ जाते हैं, तो आपको किन चीज़ों का विशेषकर ध्यान रखना चाहिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ मैं घरेलू नुस्खे भी आपको बताने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होंगे और आपका ये जो मुश्किल दौर है ये हंसी खुशी के दौर में बदल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप ये इधर देखिए, मैंने यहाँ पे लिख रखा है क्या करें इस समय, क्या करें। दूसरी बात है इस समय क्या ना करें, और तीसरी बात है घरेलू उपचार। मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर कीजिए जिससे अधिक से अधिक लोग इसका फायदा उठा सकें और इसके द्वारा अपने जीवन बचा सकें। इन चीज़ों को मैं सारी स्थिति आपको क्लियर करूंगा। तो सबसे पहले क्या ना करें, देखो मैं स्पेशली कोई बात नहीं बोल रहा हूं, आपको सरकारी गाइडलाइंस का पालन करना चाहिए। जो भी सरकार आपको दिशा निर्देश दे रही है उनका दिशा, उन दिशा निर्देशों का पालन करना चाहिए बिना किसी राजनीति के। इस समय राजनीति मत करो, जीवन बचाना सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे पहले घर से बाहर न जाएं, यदि आवश्यक ना हो, आपको बहुत इंपॉर्टेंट काम ना हो तो आप घर से बाहर ना जाएं। और यदि आपको घर से बाहर जाना है तो प्लीज़ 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 अपने बच्चों के लिए, अपने घर वालों की तरफ देखते हुए मास्क ज़रूर लगाएं। मास्क कौन सा लगाएं, तो आप कपड़े का मास्क यूज़ कर सकते हैं या एन नाइन्टी फाइव मास्क ज़रूर यूज़ करें। दूसरी बात है, अपने साथ में, अ, मैक्सिमम जिसमें अल्कोहल होता है, जो डब्ल्यू एच ओ द्वारा प्रमाणित है, ऐसा कोई भी हैंड सैनिटाइजर कैरी करें। जैसे ही आप किसी चीज़ को टच करें तो आप अपने हाथों को सैनिटाइज करें, अपने हाथों को सैनिटाइज करें। साथ में, अ, अगर कहीं जा भी रहे हैं तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, आप थोड़ा दूर हट के लोगों से खड़े हों और जितनी जल्दी आपका काम कंप्लीट हो जाए उतनी जल्दी आप घर आएँ। घर आने के साथ में आप अपने मास्क को धो करके डालें, सुखाने के लिए डालें, अपने कपड़ों को बाहर से बाहर वॉशिंग मशीन में डाल दें और स्नान करके ही, नहा कर ही अपने घर में जाएं। इस समय सुरक्षा ही बचाव है, इस समय कोई भी दवाई नहीं है, क्योंकि वैक्सीनेशन का काम बहुत ढीला चल रहा है। भारत में एक करोड़ पैंतीस लाख लोग हैं, अ, एक सौ पैंतीस करोड़ लोग हैं, क्षमा चाहता हूं, एक सौ पैंतीस करोड़ लगभग लोग हैं और सबको एकदम से वैक्सीन लगा देना ये एकदम से संभव नहीं हो पाएगा। तो इस समय आपको बचना चाहिए, तो घर से बाहर ना जाएं, मास्क का प्रयोग करें। अगर कपड़े का मास्क यूज कर रहे हैं तो दो मास्क यूज करें।
और अगर आप सर्जिकल मास्क यूज़ कर रहे हैं उसको भी दो यूज़ करें। सर्जिकल मास्क को आप बाहर फेंक के आएँ, उसको दोबारा प्रयोग ना करें। तीसरी बात है, जितना संभव हो घर पर रहें, स्टूडेंट हो आप कोई भी हो, जितना संभव हो घर पर रहें। अब घर पे क्या करें, अगर आप घर पे रहेंगे तो अभी देखो क्या है, आप घर में बंद रहेंगे। कुछ राज्यों में लॉकडाउन है, दिल्ली में लॉकडाउन है, महाराष्ट्र में लॉकडाउन है, यूपी में पता नहीं क्या है, यूपी के बारे में बात करेंगे, यूपी में भगवान जाने क्या चीज़ चल रही है, भग-, ये हो क्या रहा है, चुनाव कराए जा रहे हैं ऐसे ऐसे गंभीर समय पे, तो वो एक अलग मुद्दा है, पर हम यहाँ बात कर रहे हैं। तो अगर आप घर में रहेंगे तो आपके घर वालों के साथ में टकराव होना संभव है, अपने भाई के साथ लड़ेंगे, अपने बीवी के साथ लड़ेंगे, बच्चों को मारेंगे। तो इन चीज़ों को करने से बेहतर है आप अपने स्किल्स पे काम करें। अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप स्टूडेंट हैं तो अपने कमज़ोर विषयों को अच्छा करने का प्रयास करें। कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनको अच्छे से टाइम देने का प्रयास करें। ये आपके लिए सुनहरा मौका हो सकता है जो आपको नौकरी दिला सकता है। यदि आप व्यवसायी हैं तो आप अपने व्यवसाय के विषय में प्लान करें, ठीक है, मतलब आप अपने स्किल्स पे काम करें। कुछ भी, अगर आप किसी बिजनेस से रिलेटेड हैं, कहीं जॉब कर रहे हैं, या मतलब कुछ भी है, यदि आप घर पे हैं इस समय तो अपने स्किल्स को सुधारें। और मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको बात बता रहा हूं, घर का माहौल इस समय आध्यात्मिक बनाएं। देखो, मैं बहुत आस्तिक प्रकृति का व्यक्ति हूं, जिनमें से आप लोगों ने मुझे पहले देखा होगा, मैं तिलक इत्यादि सब लगाता हूं। ये मेरा व्यक्तिगत मामला है, मैं आपको ये करने के लिए नहीं कह रहा हूं, पर इस समय घर का माहौल आध्यात्मिक बनाएं, आप इसको स्पिरिचुअलिटी में डेवलप करें, अपने घर में एक पॉजिटिव एनर्जी को लाने के लिए। क्योंकि इस समय क्या हो रहा है, इस समय आपको बुरी तरह से टेलीविज़न पे डराया जा रहा है, अफवाहें चल रही हैं, व्हाट्सएप, ट्विटर, ये वो पता नहीं क्या-क्या दिखाया जा रहा है आपको। तो इन चीज़ों से बचने के लिए आपको अपने घर में आध्यात्मिकता का माहौल बनाना होगा। यदि आप हिंदू धर्म से संबंधित हैं और आ, किसी भी देवता, देवी देवता को मानते हैं, तो कोई भी आपके इष्ट हैं, उन इष्ट का ध्यान कीजिए, उनका भजन कीजिए, उनके स्तोत्र का पाठ कीजिए। यदि आप अन्य अन्य धर्मों से बिलोंग करते हैं तो आपके धर्मानुसार जो भी आचरण है आप उनको कीजिए। और एक बात मैं आपको बताता हूं, जब बीसवीं सदी की शुरुआत हुई थी तो तब भारत ने एक बहुत बड़ी महामारी को देखा था और उस समय तमाम बड़े बड़े संत भारत में हुए, जिसमें विजय कृष्ण गोस्वामी, जगत बंधु सुंदर इत्यादि बहुत बंगाल में बहुत बड़े बड़े संत थे। तो उन्होंने हरिनाम संकीर्तन कराकर इस महामारी के माहौल को दूर किया और इस इस आध्यात्मिकता को फैलाया। पर मैं यहाँ स्पष्ट बोल रहा हूँ, यहाँ पर ये बात बता रहा हूँ मैं इसलिए कि जो व्यक्ति हिंदू धर्म से संबंधित हैं वो घर में कीर्तन इत्यादि करके, घर में आप मंजीरा बजाएंगे तो पॉजिटिव एनर्जी आएगी, हारमोनियम बजा सकते हैं, तबला बजा सकते हैं, ढोलक बजा सकते हैं, जो भी नाम आपको भगवान का अच्छा लगे उस भगवान के नाम का आप कीर्तन कीजिए तो आपके घर से पॉजिटिव, आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी आएगी। और भगवान के नाम का प्रताप सभी को पता है, इसमें बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतना ही पारा।
ऐसा तमाम संतों ने, तमाम मनीषियों ने, हमारे महापुरुषों ने कहा है। तो इस समय भगवान की शरण लीजिए, भगवान की शरण ग्रहण कीजिए और उनके ऊपर आश्रित होकर सभी प्रिकॉशन लेते रहिए। घर का माहौल आध्यात्मिक बनाइए, बच्चों को भी आध्यात्म सिखाइए। ये एक बच्चों से कनेक्ट होने का बहुत अच्छा मौका ये आपके पास हो सकता है। उसके बाद अब आपको क्या नहीं करना है। <clears throat> देखो, दुर्भाग्य है भारत का कि भारत की जनता कुछ समझती ही नहीं है। इस समय लगातार चुनाव हो रहे हैं, यूपी में चुनाव हो रहे हैं, आप ये समझिए यूपी में चुनाव हो रहे हैं और चुनाव में ड्यूटी करने वाले लोग संक्रमित हो रहे हैं, चुनाव में वोटिंग करने वाले लोग संक्रमित हो रहे हैं। इस समय राजनीतिक पार्टियां इतनी स्वार्थ में अंधी हो चुकी हैं कि उनको किसी की मृत्यु का, किसी के जीवन का कोई भान नहीं है। तो इस समय इन राजनीतिक पार्टियों के पचड़े में ना पड़कर अपनी जान बचाइए। और इसी राजनीतिक रंग का चोला ओढ़े दिखते हुए हमारे न्यूज़ चैनल, हमारी मीडिया जो दो धड़ों में बटी हुई है, एक सरकार को प्रमोट करने में लगी रहती है और एक सरकार को डिमोटिवेट करने में, उसका डिमोशन करने में लगी रहती है। तो जो सरकार का डिमोशन इस समय पे गवर्नमेंट कर रही है, उसमें कुछ चैनल है, मैं चैनल इसके नाम नहीं लूंगा, नहीं तो बिना फालतू मेरी फजीहत हो जाएगी। और कुछ लोग, कुछ चैनल ऐसे हैं जो सरकार के अपने चैनल हैं, जो सरकार को प्रमोट करते हैं। तो सरकार को जो प्रमोट कर रहे हैं उनकी एक खास बात निकल के आ रही है कि पड़े ही वो सरकार को प्रमोट कर रहे हैं तो वो डेथ रेट को नहीं दिखा रहे हैं, वो शमशान की पिक्चरों को नहीं दिखा रहे हैं, वो कब्रिस्तानों को नहीं दिखा रहे हैं। ये एक अच्छा पॉइंट वो कर रहे हैं। ये अच्छा पॉइंट मैं जनता, मैं एक भारत का नागरिक होने के नजरिए से कह रहा हूं, क्योंकि वो क्या काम कर रहे हैं, लोगों के अंदर पैनिक क्रिएट नहीं कर रहे हैं, वो पैनिक क्रिएट नहीं कर रहे हैं, वो अपनी पड़े ही वो सरकार की इज्जत बचाने में लगे हुए हैं। सरकार तो कहीं ना कहीं फेल हुई है, सरकार को केवल अपने राजनीतिक स्वार्थ दिखाई दे रहे हैं और कुछ नहीं दिखाई दे रहे हैं। लगातार भारत के अलग-अलग भागों में ऑक्सीजन की कमी होती जा रही है और उसकी पहले से कोई तैयारी नहीं थी, तैयारी थी तो बस केवल चुनाव की, इनको चुनाव जीतने हैं, इनको चुनाव जीतने हैं, बस। इस बात पे बहुत गुस्सा आ रहा है। चलिए छोड़िए, आगे चलते हैं। और जो दूसरे चैनल हैं वो लगातार चिताओं को शमशान में दहकते हुए दिखाई दे रहे हैं। प्लीज़ इन चीज़ों से दूर रहिए। ऐसी अगर कोई भी चैनल दिखाया जा रहा है तो स्विच ऑफ कर लीजिए, या तो कोई मूवी लगा लीजिए, या कोई आप आध्यात्मिक चैनल देख लीजिए, या अपने बच्चों के साथ आप कार्टून देखिए, अपनी फैमिली के साथ आप टाइम स्पेंड कीजिए। प्लीज़ ऐसे न्यूज़ चैनल को मत देखिए, बिल्कुल बंद कर दीजिए, क्योंकि पैनिक क्रिएट हो जाएगा। <clears throat> एक, एक बार एक राजा के पास एक महामारी आई, उस महामारी ने बोला कि मैं 500 लोगों की बलि लूंगी, तुम पूरे के पूरे राज्य में ऐलान करवा दो कि मैं आ रही हूं। तो राजा ने ऐलान करवा दिया। जब महामारी फैलने लगी, महामारी फैलने लगी तो 5500 लोग मर गए। ऐसी मैंने एक घटना सुनी, 5500 लोग मर गए। उन 5500 लोगों के मर जाने के बाद जब महामारी जाने लगी तो पूछा गया कि राजा ने पूछा, तू तो कह रही थी कि 500 मरेंगे, ये तो 5500 मर गए। कहा मैंने तो 500 ही मारे हैं, पच-, पाँच हजार तो अफवाहों में मर गए, पाँच, पाँच हजार तो पैनिक होके मर गए। तो इस समय पैनिक क्रिएट करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। भारत में आयुर्वेद का आप सहारा लीजिए। अगर आप ज़्यादा सीवियर कंडीशन है, अगर आपको काफ़ी तकलीफ हो रही है तो आप एलोपैथ का सहारा ले सकते हैं, नहीं तो आयुर्वेद में वो दम है कि आपको इससे निजात दिला सकता है। कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, बस सही समय पर वो चीज़ डिटेक्ट होनी चाहिए। तो न्यूज़ चैनल को देखना बंद करें, अफवाहों पर ध्यान न दें। कहीं कहीं से क्लिप आ रही है कि अस्पतालों में गले घोटे जा रहे हैं, मारा जा रहा है, किडनी निकाली जा रही है, इन चीज़ों पर बिल्कुल ध्यान मत दीजिए, ठीक है। इन चीज़ों को हटा दीजिए, ना ही आगे फॉरवर्ड कीजिए, इन चीज़ों को ध्यान दीजिए। फॉरवर्ड करना है तो इस वीडियो को कीजिए, इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर कीजिए। साथ में पैनिक क्रिएट ना तो करें ना करने दें, ठीक है, मना करिए कि भाई ऐसा मत करो, ठीक है। उसके बाद सामूहिक कार्यक्रमों में न जाएं। आज 26 अप्रैल है जब मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं। आज मैं अपने शहर में जा रहा था किसी काम से, बहुत आवश्यक कार्य था, औषधि लेने जाना था अपने पारिवारिक सदस्यों की। आ, तो मैंने देखा जगह जगह बैंकेट हॉल में दूल्हे सजे हुए हैं, डांस चल रहे हैं। इतने इतने भ्रष्ट बुद्धि हो गए हैं लोग कि इधर काल नृत्य कर रहा है और इधर ये लोग नृत्य कर रहे हैं। तो प्लीज़ अपने जीवन को बचाइए। अगर कोई बुरा मान भी जाता है तो उसकी शादी में मत जाइए, क्योंकि हो सकता है कि वो शादी आपके जीवन की अंतिम शादी बन जाए। और ऐसा बिल्कुल भी आप मत कीजिए। सामूहिक कार्यक्रमों में जाने का निषेध करिए और सार्वजनिक सतहों को न छुएं। क्या ना करें, सार्वजनिक सतहों को ना, जैसे आप एटीएम जा रहे हैं, एटीएम में जो एटीएम डोर है, है ना, एटीएम डोर है, उसके हैंडल को सब पकड़ रहे हैं, आप मत पकड़िए। आप उसको ऐसे कोहनी से धक्का दीजिए, शीशे पे हाथ लगाइए, कोहनी से धक्का दीजिए, या पैर से खोलिए, आप उसको जूते से खोलिए, हाथ मत लगाइए। और यदि आप हाथ भी लगा रहे हैं, बैंक में जा रहे हैं, हाथ लगा रहे हैं, तो तुरंत सैनिटाइज कीजिए बिना भूले। तो ये काम आपको करना है। और अब मैं आपको बताने वाला हूं आपको उपचार क्या करने हैं। देखो, कोरोना में एक्चुअली में हो क्या रहा है, हमारी जो ऑक्सीजन लेवल है वो गिर रहा है, दम घुट रहा है। जिसको भी ये प्रॉब्लम हो रही है, दम घुट रहा है। अब हमारे देश में लोग मॉडर्न बहुत हो गए हैं, सिगरेट पी रहे हैं, बॉलीवुड को देख देख के सिगरेट पीना आ, एक शान की बात समझी जाने लगी। अब सिगरेट पीने से फेफड़े कमज़ोर हो गए, जिसके फेफड़े कमज़ोर हैं उसी को सबसे ज़्यादा दिक्कत है। तो हमारे यहाँ की जो योग पद्धति है उसका सहारा आप लें। यदि आप अभी बिल्कुल स्वस्थ हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है, तो आप अनुलोम विलोम 15 से 20 मिनट कीजिए। अनुलोम विलोम करने का सीधा तरीका है, आप इस अंगूठे को ऐसे पकड़िए, इस अंगूठे को ऐसे कीजिए, जो दाहिना आपका नासा रंध्र है, दायां नॉस्ट्रल है, इसको दबाइए और नॉर्मल आप सांस भरिए बाएं बाईं नासिका से ऐसे। जब आप ऐसे सांस इधर से भर लेंगे, जितना नॉर्मल भर सकते हैं भरें। उसके बाद आप इन दोनों इन दोनों उंगलियों से, ठीक है, इन दोनों उंगलियों से जो ये लास्ट वाली दो हैं, इनसे इसको दबा लीजिए ऐसे करके। देखिए ऐसे दबा लीजिए, ऐसे करके पूरा अंगूठे और ऐसे बंद हो जाएगा। तो आप सांस को रोक भी सकते हैं, ऐसे रोक सकते हैं और उसके बाद इधर से निकाल दीजिए। जितनी देर आप बीच में रोक सकते हैं, मतलब कि इधर से लीजिए, इधर से लीजिए, इधर रोकिए जितना रोक सकते हैं संभव है, और उधर से निकाल दीजिए। ये एक प्रकार है। दूसरा प्रकार है, आप इधर से लीजिए, इधर निकालिए, फिर इधर से भरिए, इधर से निकाल दीजिए, तो आपके अंदर ऑटोमेटिक ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाएगा। आपको अगर प्रॉब्लम छोटी मोटी हो भी रही होगी, शुरुआत भी होगी, तो वो ठीक हो जाएगी। अनुलोम विलोम इस समय अमृत तुल्य है, इसका आप प्रयोग कीजिए। साथ में जिन लोगों का ऑक्सीजन लेवल थोड़ा डाउन जा रहा है, अभी हो सकता है कि शुरुआत है या नहीं भी है और लग रहा है कि ऑक्सीजन लेवल डाउन जा रहा है, तो अमृत धारा नाम से एक योग आयुर्वेद में बताया गया है। अमृत धारा में सत कपूर, सत पुदीना, सत अजवाइन, इसी नाम से आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा। ज्यादा महंगा आइटम नहीं है। आ, सम भाग ले लीजिए, मतलब 10-10 ग्राम ले लीजिए आप, 20-20 20 ग्राम ले सकते हैं। 20 ग्राम सत कपूर, 20 ग्राम सत पुदीना, 20 ग्राम सत अजवाइन, तीनों आपको सॉलिड फॉर्म में मिलेंगी। और जैसे ही आप किसी शीशी में डालेंगे और थोड़ा हिलाएंगे इसको, तो हिलाने के साथ क्या होगा, हिलाने के साथ आपको ये लिक्विड में चेंज हो जाएगा। और लिक्विड में चेंज हो जाएगा तो आप क्या करिए, इसको यहां पे हल्का सा लगा लीजिए, तो आपके ऑक्सीजन लेवल को एकदम से बूस्ट कर देगा। ठीक है, आपको सांस खुल के आने लगेगी। यहां लगाइए थोड़ा, अगर गले में थोड़ी खराश हो रही है तो एक लीटर में सिर्फ एक ड्रॉप डालिए, हिलाइए और उसका ऐसे गरारे कीजिए, ऐसे गरारे कीजिए तो आपको आराम मिलेगा काफी। उसके साथ में आप काढ़े का सेवन करते रहिए, गिलोय का, तुलसी का, अदरक का, काली मिर्च का, दालचीनी का, जिससे आपके गले में जो कफ है, बलगम है, वो चीज ना फंसे और आपको कोई दिक्कत ना हो, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। और स्टीम लेते रहें। स्टीम में भी क्या कर सकते हैं, स्टीम में भी आप एक पूरा एक लीटर पानी उबाला, उसमें एक ड्रॉप डाली, डाल के देखो, करके देखो, इसको जरूर करना, तो आपको इतना अच्छा लगेगा और आपके लिए बहुत स्वास्थ्य वर्धक है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। अगर कोरोना की दिक्कत हुई नहीं है तो होगी नहीं, और अगर हो रही है और आप घरे, घर पे जाके इसका उपचार कर रहे हैं तो आपको बहुत ज्यादा फायदा ये चीज देगी। साथ में विटामिन सी का सेवन करते रहें। विटामिन सी की गोलियां ले सकते हैं आप, या नींबू का, आंवले का सेवन कीजिए। विटामिन सी आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करती है। विटामिन सी, हरी मिर्ची खाइए, टमाटर खाइए, नींबू खाइए, संतरा खाइए, ठीक है, इन चीजों का आप ध्यान रखें। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो मल्टीविटामिन के कैप्सूल आते हैं उनको लेने का प्रयास कीजिए अगर आप ले सकते हैं तो। और जिंक जरूर लें आप, जिंक होता है एक मेटल होता है, इसकी गोलियां आती हैं, आप जिंक को लें तो आपकी इम्यूनिटी को बहुत अच्छे से बूस्ट करेगा। बी पॉजिटिव, घबराने की जरूरत नहीं है। अब एक बात बताता हूं, यदि आपको लक्षण आ रहे हैं, यानी कि आपको बुखार है, आपको जुकाम है, आपको खांसी हो रही है, खांसी होने का मतलब आपके थ्रोट में आपको बलगम फील हो रहा है, आपको श्लेष्मा, आपको श्लेष्मा फील हो रहा है, तो आप घबराइए नहीं। पीठ में दर्द हो रहा है, नए लक्षण हैं, नए वाइब्रेंट के, आपको दस्त लग रहे हैं, तो आप घबराइए नहीं बिल्कुल भी। आप सिंपल जाइए, आपके ज़िले में जहां भी टेस्ट हो रहा है इसका टेस्ट कराइए। समय रहते यदि ये चीज़ पता लग जाएगी तो ये घातक नहीं होगी, और यदि आप इसको पाल लेंगे तो ये घातक हो जाएगी, आपको अपने जान से भी हाथ धोना पड़ सकता है। बुरा मत मानिए, बिल्कुल सजग करने के लिए चीज़ बोल रहा हूँ। अगर लक्षण आ रहे हैं तो टेस्ट कराइए, और टेस्ट कराने के बाद घर पर ही आइसोलेट हो जाइए, घर पर ही एक कमरे में आइसोलेट हो जाइए और डॉक्टर से सलाह लेते रहिए। वो जिस तरह से आपको बता रहे हैं उस प्रकार औषधि का सेवन कीजिए, आप देखेंगे आप बहुत जल्दी स्वस्थ हो जाएंगे। बहुत सारे लोग इस तरह स्वस्थ हुए हैं। बी पॉजिटिव, घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। साथ में अमृत धारा का, और यदि आप पॉजिटिव हैं तो धीरे धीरे अगर आप संभव हो सके तो अनुलोम विलोम का अभ्यास जरूर करें। 10 से 12 बार इसको करें तो आपको बहुत लाभ होगा। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि हमारे विश्व में से और हमारे भारत देश में से यह महामारी भाग जाए, तुरंत इससे ये ठीक हो जाए, सभी स्वस्थ हों, पहले जैसा जीवन दोबारा चल पड़े। सभी के मंगल की मैं कामना करता हूं, सभी के मंगल जीवन की मैं कामना करता हूं। और इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर कीजिए, जनहित के लिए है ये। तो आप इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे RAM JI KI PATHSHALA। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।